मुद्दे दिला ये हिशुना चांदे दिला ये हिशुना चरणी में तूने जगम लिया हिशु मुद्दे दिला ये हिशुना चांदे दिला ये हिशुना अमको प्रासी गयाता मुद्ध कोई गया hopping चांदे दिला ये हिशुना चांदे दिला ये हिशुना कंडनी स्भाइभा मुद्ध कोतां थिला ये मुद्दै वाह collective मुद्ध खिलै दिला ये हिशुन काम अवडने खृधेंगलोडु कीम, अवडने समसारीकिनमे, इवड़ा समसारीकिय पिड़ुदना आई देवो वजनें कर्थावे, अवडने खृधेंगलु क्रिए चेईवान, अवडने इड़े आकेंट दिना आईट, अटेंगल तिरिमेनी इड़ेंट मुखतेक नोगी अब इनने करणन वर्यां कडियादी इरिकिनन वर्गेंटी प्रार्सेगिनन, कडिनना आले लोकेई अवरिम, इस्विशेश वजनें केट्टिटोंडोंड अले कर्थावे, अवड़े पल्शुदा आत्मावान दिवम, अवड़े खृधेंगलोड वाधिच्च्वान इरिकनमे इनने करणन वर्यां कडियादी प्रेच्च्वाल वर्यां को प्रभू का शुक्र गुजार हूं आज कुछ भाई लोग पहली बार आए हैं और भाई जैफरी आपका स्वागत कर चुके हैं लेकिन मुख्य वक्ता होने के कारण यह मेरा भी सौभाग यह है कि मैं आप सब का स्वागत करूँ इस सभा में शुरू से ही हम प्रभू के बच्चन पवित्र बाईबल का अध्यान करते हैं पवित्र बाईबल प्रभू का वच्चन है और भारत की सभी प्रमुख भाषाओं में उपलब्ध है यदि आपने अपनी भाषा में इसका अध्यान नहीं किया है या कभी देखा नहीं है तो हमको बताईए जल्दी ही हम आपकी भाषा में व्यवस्था कर देंगे मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ भारत की सभी प्रमुख भाषाओं में ये उपलब्ध है उसके अलावा भारत की सेकड़ों भाषाओं में इसके पोर्शन्स उपलब्ध है जो हम आपको मंगा कर दे सकते हैं जिससे कि आप प्रभुई ईशु के बारे में पढ़ सके इस महान ग्रंथ की रचना प्रभुई ईशु के अनियाईयों ने लगबग डेड़ हजार साल के अंत्राल में किया था मतलब बैट कर किसी ने नहीं लिखा लिखते गए लिखते गए जो इतिहास एतिहासी घटना थी लिखते चले गए और आप जानते हैं कि डेड़ हजार साल तक कोई भी व्यक्ति जिन्दा नहीं रह सकता तो स्वाभाविक है कि एक व्यक्ति ने नहीं लिखा है लगबक चालीस सो लोगों ने डेड़ हजार साल का जो लंबा पीरिड है उस पीरिड में इस महान गरंद की रचना की और इस गरंद की विशेशता ये है कि संसार के स्रिष्टा इस दुनिया के या इस दुनिया की अपनी स्रिष्टी से कितना अधिक प्रेम करते हैं ये लेश बहुती सपष्ट तरीके से इसमें बताये गया है कई लोगों को गलत फेहमी है कि मनिश का स्रिष्टा इश्वर बहुती क्रूर और कड़ा व्यक्ति है जो किसी बूड़े बाबा के समान डंडा लेकर बैठा हुआ है कि कोई गलती करते हुए पकड़ा जाए तो उसक इमीडिटली सजा दी जाए नहीं यह आपके गलत फेहमी है संसार के स्रिष्टा स्रिष्टी करता जिनने इस पूरे विश्व की रेचना की है उस विश्व के रेचेयता इश्वर ना केवल सर्वशक्तिमान है बलकि असीमित असीमित का मतलब है कोई सीमा नहीं है असीमित स्नेह करते हैं अपनी स्रिष्टी से आप यदि कोई गलत काम करें उस गलत काम को सपोर्ट नहीं करते हैं लेकिन आप उस स्रिष्टा के बच्चे हैं और इस कारेंड़ वे आप से स्नेह करते हैं और वे हर्चन इस बात के इंतजार में रहते हैं कि गलती करने के बा अच्छा उस गल्ती को समझ जाए, मेरे पास वापस आए, जिससे कि मैं उसको शमा करके फिर से एक नए रास्ते पर चलने के लिए उसको प्रोथ साहित कर सको। यह है वो बैक्ग्राउंड जो आज पहली बार आएं हैं उन सब को मालूम होना चाहिए। इस महान ग्रंथ के दो खंड हैं, दोनों खंड इसमें हैं, एक पुराना खंड कहलाता है, या पूर्वी खंड और एक नया खंड या नया हिस्सा कहलाता है, वो जो पूर्वी हिस्सा है उसमें बहुत सारा इतिहास दिया हुआ है और हम लोग उस इतिहास का अध्यान कर रहे इस इतिहास के अध्यान के समय हमने देखा था कि आज से हजारों साल पहले मध्यपूरू में जहां पर मनुश की सबसे सबसे पहले मनुश का समाज हुआ था और जो वहां से बढ़कर सारी दुनिया में फैल गया था वहां प्रभू ने अपना वचन अपने बच्चों को दिय बोला इसे आगे बढ़ाओ कुछ लोग ने उसको आगे बढ़ाया कुछ लोग ने प्रभू के विरुद्ध काम किया जब इस तरह से हजारों साल बीत गए तो प्रभू ने कुछ विशेश लोगों को सेलेक्ट कर लिया कि वे लोग प्रभू के इस संदेश की रखवाली कर इसकी सुरच्छा करें ना केवल इसकी सुरच्छा करें बलकि इसे दूसरे लोगों तक पहुचाएं इस तरह से प्रभू के द्वारा सेलेक्ट किया हुआ एक समूख चुना हुआ एक कौम था इस्राइलियों का पिछले कई महीनों से अपन लोग इस्राइलियों के जीवन कर सेटल हो गए मिस्र उसमें दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश था भोजन बगरा की परियापत व्यबस्था थी वहाँ पर वो लोग जाकर सेटल हो गए चार सो सालों में उनकी संख्या बढ़कर लगबग 20 लाग के करीब हो गई जब 20 लाग के करीब हो गए तो उस देश के बादशा और उस देश के अधिकारियों ने इन लोगों को गुलाम बना लिया लाखों गुलाम फ्री फंड में मिलना कोई छोटी बात नहीं है आप स्वयम जो की नौकरी के लिए केरल आए हुए हैं सब लोग इस बात को जानते हैं कि कहीं भी कोई भी आदमी कोई काम ध भंदा कर रहा हो बिजनेस कर रहा हो फैक्टरी चला रहा हो उसको काम करने के लिए लोगों की जरूरत पड़ती है और जब वो लोगों को काम पर लगाता है तो उनको प्रती दिन जो भी उनकी तनखाय या मजदूरी है वो देना पड़ता है लेकिन गुलाम तो फ्री हो रहा है आपने हमको अपनी प्रजा के रूप में चुन लिया था लेकिन अब हम तो महज गुलाम रह गए हैं तब रभू ने एक बहुत ही महान नायक को उभारा था उस व्यक्ति ने इन लोगों को छुडाया ये सारी अभी तक मैंने जो घटना ये बताई है ये सारी पिछले हफतों में मैं आपको सुना चुका हूँ तो जब मिस्र के राजादी राज ने कहा कि जाओ ले जाओ अपने बाल बच्चों जानवरों को यहां से चले जाओ तो बीस लाग के करी इस्राइली लोग वहां से निकल कर जिस देश में प्रभू ने उनको ले जाने के लिए प्रामिस किया था उस देश की और चल दिये अगले दिन मिस्र देश के शाहनशा को ये बात समझ में आई कि जल्दी जल्दी में हमने दीस लाग गुलाम मुक्त कर दिये हैं जिन में से 6 लाग तो हटे कटे पुरिश थे जो 20 साल की उमर से उपर है और जो हमारे लिए गुलामी करते थे और कर सकते थे और जिनके द्वारा हम बहुत काम करवा सकते थे फ्री फंड में इन लोगों ने 600 रक्त मिस्र के शाहनशा ने 600 एक से एक बड़े रत लिये लास्ट हफते मैंने आपको ये बात याद दिलाई थी कि उस समय दुनिया में सबसे शक्तिशाली घोड़े ईजिप्ट देश के पास थे और सबसे ताकतवा सबसे केजी से चलने वाले रत भी मिस्र देश के पास थे एक एक रत में दो चार छे गोड़े जोग दिये जाते थे और जब छे गोड़े एक साथ उसको कीच कर जाते हैं तो जरा सूचिए कि किस स्पीड से वो आगे जाएगा इस तरह से छे सो रत और जैसा मैंने पिछले अफ़ते बताया था कम से कम पचास साथ हजार पैदल योद्धा जब उनका पीछा करने लगे तो स्तिती बहुत खराब होगी स्तिती क्यों खराब होगी इसलिए कि जब ये लोग ये इसराइली लोगों के पास पहुँचे तो इसराइलियों ने पीछे मुड़के देखा उनके लेफ्ट सैड में उनकी पतनी राइट सैड में बच्चे पीछे जानवर आगे इसी तरह से परिवार के नाते रिष्टेदार अडोस पडोस के लोग लेकिन किसी के पास भी हतियार नहीं है ये लोग तो खेती किसानी करने वाले और जानवरों को पालने वाले लोग तो उनके पास तो हतियार नहीं है और पीछे उस समय दुनिया का सब जो सबसे शक्तिशाली शाहंशा था वो अपने छे सो सरदारों को दुनिया के सबसे तेज रतों पर बैठा कर दोड़ा दोड़ा आ रहा है और इसके साथ साथ पचास साथ हजार की सेना पैदल आ रही है ये देखकर उनकी हालत बहुत खराब हुई बहुत ज़्यादा देखिए प्रभु के वचन से ये मैं आपको पढ़के सुनाता हूं बाइबल के दूसरी पुस्तत नुर्गमन उसके चौदहुए अध्याय के दस्वे पत से मैं आपको पढ़के सुना रहा हूं सुन लीजि जब मिस्र का शाहंचा फिरोन निकट आया मतलब सेना को लेकर तो इस्राइलियों ने आँखे उठा कर देखी कि मिस्री लोग हमारा पीछा कर रहे हैं और इस्राइली लोग अत्यंत डर गए और चिल्ला चिल्ला कर प्रभु की दोहाई दी प्रभु से बिंती की देखिए ये कोई ordinary लोग नहीं थे इस्राइली लोगों ने एक थोड़े समय पहले ही देखा था कि इस संसार के स्रिष्टी करता ने किस तरह से उन लोगों का बचाव किया था और इसलिए जब कोई दुश्मन उनका पीछा कर रहा है और वो लोग जब प्रभु की दोहाई देंगे मतलब प्रभु से रिक्वेस्ट करेंगे प्रभु से प्रार्तना करेंगे तो प्रभु निश्चित रूप से उनको छुटकारा देंगे लेकिन कई बार ये मनिश्च की बात है कि प्रभु से मिली हुए एक बहुत बड़े चुटकारे को देखा और इसके बाद अगली मुसीबत देखी तो एकदम से प्रभु पर विश्वास गायब ऐसा ही इन लोगों के साथ हुआ देखिए आगे लिखा हुआ है अतिन तर डर गए चिला चिला कर प्रभु की दोहाई दी प्रभु से बिंती की प्रभु से प्रार्थना की प्रभु से याचना की जब प्रभु से प्रार्थना की उसके बाद उनको क्या करना चाहिए था इंतिजार करना चाहिए था कि अब प्रभु रास्ता खोलेंगे उन्हें ऐसा नहीं किया उन्हेंने क्या किया 11 पत में हम देखते हैं बे लोग अपने नायक मुसा से कहने लगे तुम हमको मरने के लिए यंगल में ले आये हो हम तो पहले ही तुमसे ये बात कहते थे जरह सोचिए ये कैसा विश्वास है अभी दो दिन पहले तो इश्वर का कारी उन्हेंने अपने जीवन में देखा था उन्हेंने देखा था कि किस तरह से दुनिया के सबसे शक्तिशाली शाहनशा से प्रभु उन्हें उनको छुडाया था और जस्दो दिन के बाद जब वो शाहनशा उनका पीछा करके आया तो प्रभु से दोहाई तो प्रभु से रिक्वेस्ट तो किया प्रभु से प्रार्थना तो कि लेकिन अपने नायक से जगड़ा करने लगे कि तुम हमको मरने के लिए यहां लिया आये हो उन लोग को ये बात अच्छी तरह से मालूम थी कि उनका नायक मूसा वो तो सर्फ एक मनिश है उस वो मनिश नहीं है जो उनको छुडा कर यहां लाया है मिस्र देश से छुडा कर ये मनिश नहीं है जो उनको लाया है इस मनिश का तो सिर्फ प्रभू ने एक नायक के रूप में उपयोग किया था मिस्र देश की गुलामी से उनको तो प्रभू ने छुडाया था तो जब प्रभू ने छुडाया था तो प्रबु अभी भी छुड़ा सकते हैं इस बात को भूल कर सारा गुस्सा उस मनुष के विरोध में उन्होंने उतार दिया मैं आज शाम को आपको पहली बात जो बताना चाहता हूँ वो यह है मेरे प्रिय भाईयों और बेहनों हम सब इस बात को जानते हैं कि जीवन में कितनी भी भारी मुसीबत क्यों न हो यदि हम प्रबु से रिक्वेस्ट करें प्रबु से प्रार्थ न करें प्रबु से याच न करें तो प्रबु जरूर उस समस्या के लिए एक हल निकालेंगे लेकिन मनश का मन बहुत चंचल होता है चंचल होने के कारें प्रबु सो बार उसकी मदद करें तो भी अगली बार वो फिर से उसका मन चंचल हो जाएगा आप लोगों ने केरल में आकर अर्बी के पत्ते देखे होंगे अर्बी जिसकी सबजी बनती है उसके पौदे तो यहाँ चारों तरफ अच्छी अर्बी के भी हो और जो जंगली अर्बी है उसके पौदे आसपास बहुत मिलते हैं उसमें अर्बी का जो बड़ा पत्ता होता है उसकी एक विशेष्टा है उस पत्ते को आप थाली नुमा बनाकर उसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजे आप उस थाली नुमा पत्ते को चाहे कितना हिलाएं वो पानी स्थ्र नहीं रहेगा वो वैसा ही गोल बना रहेगा और वो उस पे लुड़कता रहेगा पत्य को गीला करके पत्य से चिपक नहीं जाता है प्रभू के बच्चों की कई बार अर्भी के पत्य पर पानी की स्थिती है कि प्रभू हमको सहारा दिये हुए हैं हम बाहर नहीं गिरेंगे लेकिन प्रभू के साथ पूरी तरह से अब्जॉर्ब होने के बदले हम पूरी तरह से अंस्टेबल अस्थिर रहते हैं अब हमको सो बार जिस प्रभू ने छुटका रह दिया सो बार जिस प्रभू ने मेरे और आपके जीवन में काम किया 101 वी बार एक छोटी सी मुसीबत आती है तो हम परेशन हो जाते हैं पूरी तरह से तूट जाते हैं कि अब हमारी मदद कौन करेगा प्रभू के महानायक ने उनको जबाब दिया देखे तेरहें पदमें डरो मत खड़े रहो मुक्ती उद्धार का वो काम देखो जो आज प्रभू तुमारे लिए करेंगे अभी प्रभू ने मुसा को कुछ नहीं बूला था लेकिन उस महाननायक को ये बात याद थी कि प्रभू जो आज से दो दिन पहले उन लोगों को छुटकारा देकर वापस लाएं हैं प्रभू उनको निश्चित रूप से छुटकारा देंगे और ऐसा छुटकारा देंगे जो मनिश सोच नहीं सकता क्योंकि उनकी स्तिती ये थी कि दो तरफ पहाड सामने समुद्र और पीछे से दुश्मन उसमान नायक ने कहा रुको दरो मत खड़े रहो भागो मत रो मत प्रभू स्वयम तुमको छुटकारा देंगे ये है वो विश्वास जो आपके अंदर और मेरे अंदर होना चाहिए और ये है वो दूसरी बात जो आज मैं आपको बताना चाहता हूँ आज प्रभू की वाणी जो लोग सुन रहे हैं इन में से बहुत सारे लोग अपने घर बार को अपने गाउं को अपने परिवार को अपने प्रदेश को छोड़ कर यहां इस केरल में नौकरी के लिए आए हैं आप घर से हजारों किलोमेटर दूर है यहां की बोली अलग है यहां का खाना अलग है मौसम अलग है यहां की संस्कृति अलग है लेकिन इन सब चीजों के बावजूद एक बात आपको याद रखना है चाहिए प्रभू वही है जिनोंने कल आपकी मदद की थी और वही प्रभू आज आपकी मदद करेंगे हो सकता है आपके जीवन में आप किसी बड़ी परेशानी से हो सकता है कि आप अपने जीवन में किसी बड़ी परेशानी से गुजर रहे हों शेद नौकरी चूट गई हो या चूटने के चांसस हो हो सकता है कि आपको दो महीने तंखा ना मिली हो उदर घर पर आपके घर परिवार वाले इस बात के इंतजार में हैं कि आप यहां से कुछ पैसा भेजें तो आटा दाल खरीदा जाए हम सब के सामने ये परेशानी होती है या घर से शायद ख़बर आई कि आपका भाई आपकी बहन बेटा बेटी पतनी पती माँ बाप बीमार है और तुरंत उनको मदद चाहिए आपका मन बेचैन है क्यों इसलिए कि मैं यहां काम करूंगा तब पैसा बेच पाऊंगा इसलिए मैं उस व्यक्ति से मिलने के लिए नहीं जा पाऊंगा मैं क्या करूं मेरे प्रिये भाई और बेहनों इस संसार में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जिसके जीवन में कोई न कोई मुसीबत ना हो आप पूछेंगे शासरी सर इस दुनिया में ऐसी भी तो बहुत सारे लोग हैं जिनके पास जितनों पैसा इतनों पैसा है कि वो लोग गिन नहीं सकते है लेकिन पैसा मनिश को शांती नहीं दे सकता है यदि आप इतिहास का ध्यान करेंगे तो आप देखेंगे कि दुनिया में सबसे ज़्यादा धनी लोग जिनके पास इतनी संपती है कि वो लोग उसको गिन नहीं सकते जान नहीं सकते कि कितनी संपत्य है ऐसे लोग भी आत्महतिया करते हैं ऐसे लोग भी बंदो की गोली लेकर सर पे कनपटी पे लगा के अपने आपको शूट कर देते हैं यदि आप अखबार पढ़ेंगे तो रोज इस तरह की घटनाएं हम देखते हैं भारत में ही अपने हिंदुस्तान में ही कितने लोग हैं जो बहुत ही उँचे उँचे पोजिशन्स पर हैं लेकिन वो अपनी जान ले लेते हैं क्यों? इसलिए कि यदि आपने मनिश के रूप में जन्म लिया है तो चाहे पुरिश हो, स्तृरी हो जीवन में परिशानी होगी और जीवन में ऐसा कोई छण नहीं होगा जब परिशानी नहीं होगी लेकिन महतुपूर्ण बात यह है कि जिस प्रभु ने कल तक आपको चलाया था आज भी उसी प्रभु के उपर भरोसा रखें और जिस रह से प्रभु के महान नायक ने का था दरो मत खड़े रहो, मतलब स्तिर रहो प्रभु स्वयम रास्ता खोलेंगे आपके जीवन में जो भी परिशानी हो आज शाम को प्रभु के पास लाइए प्रभु उसका हल निकालेंगे यदि आपको लगता है कि किसी व्यक्ती के प्रार्थना की जरूरत है तो हमसे बात कीजिए हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे प्रार्थना करने के लिए हम लोग तत्पर है घर पर भी जाकर हम आपको प्रार्थना में याद रखेंगे कि प्रभू आपके सामने जो मुसीबत है उसको हल कर दें यहाँ पर देखिए प्रभू ने मुसीबत कैसे हल किया प्रभू ने मुसा से कहा अपनी लाठी उठा कर अपना हाथ समुद्र के उपर बढ़ा आपको याद होगा मुसा की वो फेमस लाठी जिस समय वो भेड चराहा रहा था उस समय इस लाठी का उपयोग जंगली जानवरों को भगाने के लिए और भेड को सही रास्ते पर लाने के लिए करता था आज प्रभू ने उसको बताया कि वो लाठी लो और तुमारे सामने जो समुद्र दिख रहा है उस समुद्र के उपर उस लाठी को तान दो क्या होगा समुद्र के उपर लाठी मुझे उमीद है कि आप सबने समुद्र देख लिया होगा नहीं तो कोची में जाके समुद्र जरा देख ले बच्पन में मैं इतना भूला भाला था ममी ने मेरी ममी ने जब बता है कि समुद्र बेटा इतनो विशालकाय होता है कि हम उस पार नहीं देख सकते तो मेरा जो बालक मन था वो नहीं माना मेरी पैदाइश एक नदी के किनारे ही हुई थी पंपा नदी के किनारे जिसमें साल के बारों महीने जम कर पानी बरसता है पच्पन में पंपा नदी में नहाने के लिए जब मेरे चाचा ताव अगरा ले जाते थे तो इस किनारे खड़े होकर उस किनारे के लोगों को देख सकते थे जब ममी ने बताया कि समुद्र बेटा इतना विशाल काय होता है कि हम पार नहीं देख सकते मैंने यकीन नहीं किया लेकिन पहली बार समुद्र देखा तो पता चला कि वो दस नदी, सो नदी, इवन हजार नदी एक समुद्र के बराबर नहीं है उसकी चोड़ाई तो इतनी होती है कि मीलों चले जाएए, दसियों मील चले जाएए, वीसियों मील चले जाएए समुद्र, समाप्त, उसकी चोड़ाई समाप्त नहीं होती है इस्राइलियों के सामने ऐसा समुद्र था तैरो तो आप कहीं नहीं जा सकते नाव में जाएं तो कहीं जाने सकते 20 लाग लोगों के लिए नाव कहां से आएंगे प्रभु ने कहा बढ़ाओ अपनी लाठी लाठी बढ़ाने से क्या होगा उसके जवाब प्रभु ने दिया समुद्र दो भाग हो जाएगा और इस्राइली लोग समुद्र के बीच होकर जमीन ही जमीन पर चले जाएंगे ऐसा ही हुआ मुसा ने अपने हाथ में जो लाठी थी जिस लाठी के बढ़ाने पर इसके पहले भी प्रभु ने बहुत सारे अद्बुत कारी किये थे मुसा ने जब बोलाठी समुद्र के उपर बढ़ाई तो प्रभु ने आज फिर से एक अद्बुत कारी किया मैंने क्या बोला था आप से दो दिन पहले तो इन लोगों ने प्रभु के द्बारा किये अद्बुत कारी किये थे दो ही दिन में उनका मन मचल गया वो रोने लगे मुसा से उल्टी सीधी बात करने लगे प्रभु से बिंती की लेकिन क्या बिंती की आदे मन से बिंती की और उसके बाद एक बेचा रहा जिस व्यक्ति का कोई दोश नहीं था सारा दोश उस व्यक्ति पर लगाया लेकिन उस व्यक्ति का विश्वास अटल था प्रभु के उपर था उस व्यक्ति ने उस महान नायक ने कहा कि वेच प्रभु रास्ता कोलेंगे और जब उस महान नायक ने प्रभु के आदेश के अनुसार समुद्र के उपर अपनी लाठी यों की तो समुद्र दो भागों म में बट गया मेरे प्रीए भाई और बेहनों उसके पहले या उसके बाद संसार में ऐसी कोई घटना नहीं हुई थी जब समुद्र दो भागों में बट गया एक तरफ तीस, चालीस, पचास, साथ, सो फुट उचा पानी की दीवार और दूसरी तरफ सेकड़ फुट उची पानी की दीवार उसके बीच में से जब आप गुजर रहे हैं तो देखकर डर लगता है कि कहीं ये पानी की दीवार दोना तरफ से ढगई तो हम डूब जाएंगे समुद की गहराई तो सेकड़ों फुट होती है नहीं ऐसा नहीं हुआ सब पानी की वो दोनों दीवारें स्थिर खड़ी रही और तब तक स्थिर खड़ी रही जब तक ये बीस लाथ प्रभू के बच्चे जब तक वे लोग पूरी तरह से अपने जानवरों बाल बच्चों को ले पार नहीं हो गए पार होने के बाद क्या हुआ जब वे सब लोग पार हो गए तो प्रभू ने मुसा को आग्या दे के फिर से अपनी लाठी बढ़ा और जैसे ही उसने लाठी बढ़ाई वो पानी आकर पूरी तरह से अपनी जगह पर वापस आ गया और जो दुश्मन रहे थे वे सब लोग खतम हो गए प्रभू के वचन से ये एक बहुत महतुपूर्ण पाठ है जो मैं आप सब को फिर से याद देलाना चाहता हूं और वो पाठ ये है मेरे प्रिये भाई मेरी प्रिये बेहन आप शायद जीवन में किसी बड़ी समस्या के साथ संगर्ष कर हैं वो समस्या क्या है मैं नहीं जानता कुछ भी हो सकता है पड़ाई लिखाई की समस्या हो सकती है नौकरी की समस्या हो सकती है और जैसा मैंने कहा यदि जीवन में सब कुछ आराम आराम हो तो कोई भी व्यक्ति अपना गाओं अपनी भाषा अपने प्रदेश को छोड़क हजारों किलो मीटर दूर नौकरी के लिए नहीं जाएगा आप संगर्ष करके अपने परिवार का पालन कर रहे हैं और इस करण हो सकता है कि आप किसी न किसी बात के लिए प्रार्तना कर रहे हैं यकीन कीजिए जिस प्रभू ने आज तक आपकी मदद की है वे प्रभू आज आपकी मदद करना चाहते हैं एक कंडिशन सिर्फ एक शर्त है और वो शर्त यह है प्रभू पर भरोसा रखें अंस्टेबल ना हो जाए अस्तिर ना हो स्थिरता से रहें जब प्रभू का समय आएगा तब प्रभू रास्ता खोलेंगे और जब प्रभू रास्ता खोलेंगे तो ऐसे रास्ता कोलेंगे कि आपको यकीन नहीं होगा कि ऐसा भी हो सकता है क्या ये दो बाते हैं महतुपूर्ण जो मैं आपको बताना चाहता था आज पहली बार जो लोग आए हैं उन में से और जो लोग नीमित रूप से हां आते हैं उन में से यदि कोई भाई या बहन ऐसा है जिसने आज तक इस बात को महसूस नहीं किया है कि मैं प्रबू की संतान हूँ मैं प्रबू का बच्चा हूँ तो उन लोगों को मैं एक बात याद दिलाना चाहता हूँ और वो ये है कि इस संसार के स्रिष्टा ने एक बहुत बड़ा रास्ता खुला है जिस रास्ते के द्वारा हम इश्वर की संतान बन सकते हैं युहन्य रेचित्सु स्माचार मतलब इसी पुस्तक में बाइबल में आगे युहन्य के पहले अध्याए के बार हुए पद में हम देखते हैं जिन लोगों ने प्रभु ईश्व को मुक्तेदाता के रूप में ग्रहन किया है उनको ईश्वर की संतान होने का भाग्य अधिकार प्रभु ने दिया है आज इस सभा में हम जितने लोग आएं हैं जिनोंने इसका आरेंजमेंट किया है हम सब लोगों ने इस कारण इसका औरेंजमेंट किया है कि आज से साल पर पहले या दस साल पहले या बीस साल पहले या उससे जादा सालों पहले हमने इस संदेश को सुना और इस संदेश के द्वारा एक नया जीवन पाया हम उस नई जीवन के बारे में आपको बताना चाहते हैं बताना हमारी जिम्मेदारी है एक बार सुन लेने के बाद आपको चाहिए या नहीं चाहिए आप ये नई जीवन पाना चाहते हैं या नहीं पाना चाहते हैं ये पूरी तरह से आपके ऊपर है क्योंकि आत्मिक बातों में जो भी निर्ने हम लेते हैं वो निर्ने अपनी स्वयन की इच्छा से होना चाहिए इसमें किसी भी कारण्ट से दूसरे के कहने पे नहीं होना चाहिए तो जो बात मैं आपको बताना चाहता हूँ वो यह है आज से 2000 साल पहले अपने यहां से 1000 किलो मित्र दूर मद्यपूरू में एक यक्ति ने एक शिशु ने जन्म लिया जिस शिशु के बारे में जन्म से लगबग चार हजार साल पहले से भविश्य वक्ताओं ने हजारों बातें बताई थी फलानी जगह पर जन्म होगा फलाने तरीके से जन्म होगा वो व्यक्ति निम्न लिखितिया फलाना फलाना कारी करेगा यहां तक प्रभु के बच्चन में लिखा हुआ है कि वो इस संसार का मुक्ति दाता होगा सब को मुक्ति देगा या उद्धार देगा और ये भी बताया हुआ है कि वो मुक्तिदाता संसार के हर यक्ति को मुक्ति प्रदान करने के लिए अपने स्वयम का जीवन बलिदान के रूप में अर्पित कर देंगे आज से 2000 साल पहले प्रभु ईशू जिनको अपन उत्तर भारत में ईसा भी कहते हैं ये ईसा मसी भी कहते हैं यहां देट्षिंड में जनरली लोग उसी नाम का उच्चारण यीशू करते हैं अलग-अलग भाषाओं में अलग-अलग उच्चारण है ये बात मैं याब देलाना चाहता हूँ मैं उसी एक व्यक्ति की बात कर रहा हूँ जिसको सब लोग या जिनको सब लोग ईशा कहते हैं आज से दो हजार साल पहले उनने इस संसार में जन्म लिया 33 साल की उमर में उन्होंने 12 शिष्य चुने उन शिष्यों के साथ सब जगे जा कर उन्होने लोगों को शिष्षाई दि, सब को बताया, इस संसार में मेरे आने का सिर्फ एक उदेश्य है, उदेश्य क्या है? इस संसार मैं सब को मुक्ती प्रदान करूँ, उधधार के लिए रास्ता प्रदान करूँ 33 साल की उमर में प्रभु ईशु ने जैसा कहा था बिल्कुल वैसे ही उनको धोखे से पकड़वा कर सूली पर चड़ा कर उनकी हत्या कर दी गई प्रभु ने इस बात को पहले सी बोल दिया था कि ऐसा ही मेरे साथ होगा उनको लगता है कि वो लोग मुझे समाप्त कर देंगे लेकिन मृत्यू के तीन दिन बाद मैं जीवित हो जाऊंगा उनको लगता है सूली पर जो मृत्यू है उनको लगता है कि उन्होंने मेरे साथिया की लेकिन ऐसा नहीं है मैंने स्वयम अपनी इच्छा से अपने आपको उनके हाथ में दे दिया जिससे कि वे लोग मुझे सूली पर चड़ा सके क्योंकि सूली पर अपनी मृत्यों के द्वारा मैं तुमारे पाप के लिए प्राइश्चित कर रहा हूं मेरे बच्चों और जब अपने प्राइश्चित के बाद प्रभू तीसरे दिन पुनर जीवित हो गए तब प्रभू ने 40 दिन तक ये बाद बार बार अपने बच्चों को बताए कि देखो मैंने अपने जीवन तुमारे ले कुर्बानी की उसके बाद पुनर जीवित हो गया अब मैं तुमको बताना चाहता हूँ कि मुक्ति देने के लिए मैं इस संसार में आया था मुझ पर विश्वास करो कि मैं तुमारा मुक्ति दाता हूँ मैं तुमको मुक्ति दूँगा मैं तुमको उधार दूँगा 40 दिन के बाद प्रभू शुष्यों के देखा देखते उनके सामने स्वर्गा रोहन करके स्वर्ग चले गे लेकिन जाने से पहले उनने कहा था मैं वापस आओंगा मैं वापस इसलिए आओंगा कि जिन लोगों ने भी मुझ पर विश्वास किया है उन सब को मैं अपने साथ ले जाओं आप कहेंगे कि पिछले 2000 सालों में जितने लोगों ने विश्वास किया वो सब तो मर्खब गए प्रभू उनको क्या ले जाएंगे नहीं नहीं ऐसा नहीं है प्रभू ने ये भी बूला था प्रभू के वचिन में ये बात पुनर जीवित हो जाएंगे जिस तरह से प्रभू पुनर जीवित फुरसे जीवित हो गए थे वे सब पुनर जीवित हो जाएंगे और तब संसार में जो लोग जीवित हैं जिनोंने प्रभू को मुक्तिदाता के रूप में पाया है ये लोग भी पूरी तरह से बदल जाएंगे इस तरह से एक पुनर जीवित नए शरीर में सब लोग मन दियाकाश में प्रभू के पास उठा लिये जाएंगे जिससे कि हम सदा सरवदा के लिए प्रभू के साथ रहें मेरे प्रिय भाईयों और बहनों यदि इस संदेश को यदि आप पहली बार सुन रहे हैं तो हो सकता है कि आपको एकदम से समझ में ना आए कोई बात नहीं हमने भी पहली बार ये बात सुनी थी तब यह बात समझ में नहीं आई थी लेकिन यहां कई भाई बहन लोग हैं जो इसे डीटल में आपको समझेने के लिए तयार हैं उन लोगों से ये बात पूछ लीजिए और बिना इस नई जीवन को पाए इस होल के बाहर ना जाएं ये मेरा आप से अनुरोध है तो आज जो तीन बाते मैंने आप सब को बताई फिर से याद देलाना चाहता हूं यदि आपने इस दुनिया में जन्म लिया है हम सब ने जन्म लिया है जितने लोग में ये प्रभू की वानी आज सुन रहे हैं सभी लोग जीवित हैं सभी ने इस संसार में जन्म लिया है इसलिए तो इस सभा में बैठ कर प्रभू की वानी सुन रहे हैं चूंकि आपने इस संसा उपर शरीर में जी रहे हैं इस कारण कोई न कोई मुसीबत बीच बीच में हमारे उपर आती रहेगी। यदि आप आज किसी तरह के किसी तरह की मुसीबत के साथ संगर्श कर रहे हैं तो किसी तरह से परेशन मत हुई है। मनिश हो, तो ये स्वाभाविक है, मेरे साथ भी होता है, आपके साथ भी होता है, लेकिन जिस तरह से प्रभु के महान नायक ने मुसा से का था, प्रभु आप उसके लिए रास्ता खुलेंगे, प्रभु आपके लिए रास्ता खुलेंगे, आज प्रभु की वानी जो भाई और बहन लोग सुन रहे हैं उन मेंसे कोई भी व्यक्ति यदि भीमारी, नौकरी तन्खा, परिवार किसी भी कारण से परिशान हो हमको बताईए हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे यहाँ प्रार्थना क करेंगे, घर पर भी आपके लिए प्राटना करेंगे तीसरी बात यहां हम लोग इसलिए एकत्रित हुए हैं कि हम ऐसे कई लोगों ने प्रभु ईशु के द्वारा एक नई जीवन का अनुभाव पाया है यदि उस नई जीवन का अनुभाव आपने नहीं पाया है तो उसको पाने के बाद ही इस हौल को छोड़ कर जाएं इन बातों को समझने के लिए प्रभु आप मैंसे हर व्यक्ति की मदद करें जै मसीखी